हाँ एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ जो आप सही थी, युक-, किसने पूछा था वो क्वेश्चन, युक्ति?
हाँ बस।
तो उसमें विड़ का मतलब यही होगा, क्षार, अम्ल, गंधक एवं अन्य खनिज पदार्थ, अष्टमूत्र, पंचलवण, इनसे ही होगा विड़ों का, है ना। विड़ में क्षार, अम्ल, गंधक और अन्य खनिज द्रव्य, अष्टमूत्र, पंचलवण, ये सब विड़ में आ जाते हैं, है ना।
ओके बस।
ये वही विड़ होगा, ठीक है।
ओके बस।
अब अपन आगे आते हैं कौन से यंत्र पे, विद्याधर यंत्र पे। एक सेकंड, तुला यंत्र पहले है, तुला यंत्र बचा है यहाँ पे, तो तुला यंत्र पे आते हैं। तुला यंत्र जारणा कर्म के लिए प्रयोग किया जाता है। तुला आपने देखी होगी, है ना, तो उसके अकॉर्डिंग ही इसका का, इसका भी है ना स्ट्रक्चर होती है, जैसे तुला होती है ना उसके जैसी। तो ये तुला यंत्र ये है, ये अपना तुला यंत्र है। इसमें दो वृंताक मूषाएँ होती है। वृंताक मूषा जब मैं आपको मूषा पढ़ाऊंगा ना तब आपको बताऊंगा। वृंत के समान जैसे होती है ना ये, इसमें गर्दन लंबी होती है और ऐसे छोटी सी होती है, तो इसको वृंताक मूषा कहते हैं। तो दो वृंत समान साइज की वृंताक मूषाएँ होती हैं, ठीक है। ये फर्स्ट मूषा, ये सेकंड मूषा। एक में रखते हैं पारद, दूसरे में रखते हैं गंधक या कोई और द्रव्य जिसका पारद में जारण करना है, ठीक है। इन दोनों को आपस में एक नली से कनेक्ट कर रखा है और ऊपर पिदान यानी ढक्कन लगा रखा है दोनों के ऊपर, ठीक है। फिर नीचे से अपन अग्नि देते हैं और इन दोनों वृंता मूषाओं को किस में रखते हैं, बालू का यंत्र में। तो बालू का यंत्र में जब अग्नि देते हैं तो क्या होता है, पारद और गंधक दोनों गर्म होते हैं। अब गंधक क्या है, जल्दी मेल्ट होता है, जल्दी इवेपोराइज होता है, तो गंधक की जो है वाष्प बन के, वेपर बन के किस में जाती है, पारद वाले जो भी अपना वृंताक मूषा है उसके अंदर, और पारद उसको धीरे धीरे करके ग्रहण करता है। तो इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, इस यंत्र को क्या बोलते हैं, तुला यंत्र बोलते हैं, ठीक है। और ये इसका मुख्य उपयोग किसमें होता है, गंधक आदि द्रव्यों का जारण करने में। अब इसकी थ्योरी अपन देख लेते हैं एक बार। तुला यंत्र, इसमें क्या होता है, दो वृंताक के आकार की मूषा लेकर कंठ में छिद्र करके एक प्रादेश या नौ अंगुल लंबी मिट्टी की नली बांधकर और संधि बंधन करें। मिट्टी की नली मतलब नॉर्मल नली होती है, उसके ऊपर मिट्टी का इनका लेप करके वो बोला होगा, इसलिए मिट्टी की नली बोला होगा। तो इसका संधि बंधन कर दें, ठीक है। एक मूष, मूषा में शुद्ध गंधक तथा दूसरी मूषा, मूषा में शुद्ध पारद रखकर ऊपर से ढककर बंद कर दें, ठीक है। जैसा आपने डायग्राम में देखा, आकृति तुला जैसी है इसलिए इसको तुला यंत्र कहते हैं। अब इसे बालू का यंत्र में रखकर बालुका से पूरित करके अग्नि देते हैं। इसका उपयोग किस में करते हैं, जारणा प्रक्रिया में, जारण क्रम में, ठीक है।
अब इसमें अग्नि, एक सवाल आता है, अग्नि कितने प्रहर, कितने टाइम तक दें? तो गंधक का अगर जारण करें तो चार प्रहर तक अग्नि अग्नि देने का कहा गया है, ठीक है। तो ये अपना तुला यंत्र हो गया। नाम तुला क्यों? कि तुला के जैसा होने के कारण इसको, तुला आकृति होने के कारण इसको तुला यंत्र कहते हैं, ठीक है। इसमें वृंताक मूषा यूज आती है। दोनों मूषाओं को आपस में एक नली से जोड़ते हैं। नली की लेंथ कितनी? नौ अंगुल लंबी। और दोनों मूषाओं को ढकते हैं, जिसके किससे ढकते हैं? पिना, पिनाक से ढकते हैं या ढक्कन से ढकते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पे बता रखी है, ठीक है। अब अगला आता है दोला यंत्र। दोला यंत्र आप काफ़ी सारी प्रक्रियाओं में भी नाम सुना होगा और इम्पोर्टेंट भी है, ज़्यादा कई जगह यूज आता है डोला यंत्र। तो डोला यंत्र के बारे में पढ़ते हैं अपन। सबसे पहले डोला यंत्र का डायग्राम। तो ये है डोला यंत्र। डोला नाम से पता लगा डोलने वाला। तो इसमें क्या करते हैं कि एक मटकी ली, उसके अंदर जो उसकी गर्दन है उसमें एक छेद करते हैं दोनों साइड आर पार वाला, और एक लकड़ी उसमें फंसा देते हैं, ठीक है। फिर लकड़ी से एक डोरी बांधते हैं, है ना, ये डोरी हो गई, और उस डोरी पे एक पोटली बांधते हैं। पोटली किसकी? औषधियों की पोटली। जिस भी औषधि का अपन को दोला यंत्र से स्वेदन करना है ना, उसकी पोटली बांध दी, और इसमें अपन जिस भी लिक्विड में उसका स्वेदन करना है वो लिक्विड भर दिए, चाहे वो जल हो, चाहे वो जल हो, चाहे वो किसी चीज़ का औषधि का स्वरस हो, ठीक है। तो ये लिक्विड अच्छे से भर देते हैं और नीचे से अपन इसको क्या देते हैं, अग्नि देते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल के लिए मैं नॉर्मल एग्जाम्पल बता रहा हूँ, रसशास्त्र से रिलेटेड नहीं है लेकिन है वही। जैसे अपन आंवले का करते हैं अपन स्वेदन, तो दोला यंत्र में आंवले का स्वेदन भी हो जाता है। तो क्या करते हैं, उसमें आंवले की पोटली बनाई और उस दोला यंत्र में क्या भरते थे, आंवला स्वरस, फिर उसमें उसको डिप कर देते हैं, डुबो के रख देते हैं और अग्नि देते हैं, जिससे क्या होता है, आंवला स्विन्न हो जाता है। तो वो एक तरह से आंवले का स्वेदन हो गया। ऐसे ही अगर अपन पारद गंधक आदि का कर रहे हैं, जैसे गुग्गुलू का शोधन करते हैं, तो गुग्गुलू का दोला यंत्र में जब शोधन करते हैं तो पोटली किसकी बनाते हैं, गुग्गुलू की। तो उस गुग्गुलू को फिर अपन है ना किसी औषधि के स्वरस वगैरह में या त्रिफला में इसमें डालते हैं और उसको अग्नि देते हैं। तो ये डोला यंत्र हो गया, ठीक है। अब थ्योरी अपन इसकी देखें तो क्या है इसमें, डोला यंत्र मिट्टी की हांडी में उसके गले में आमने सामने यानी आर पार छेद करके उसमें लकड़ी या लोहे की शलाका डाल दें। पात्र में द्रव द्रव्य आधा भरकर शलाका के मध्य में पारद आदि स्नेहन योग्य द्रव्यों की पोटली बांधकर लटका देवे। हांडी का मंदाग्नि पर स्वेदन करें, मतलब हांडी में जो अग्नि देना हांडी को, वो कितनी दें, एकदम मंद अग्नि पे पाक करें, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, पारद के स्वेदन में, ठीक है। द्रव में अपन क्या ले सकते हैं, किसी भी औषधि का स्वरस ले सकते हैं, क्वाथ ले सकते हैं, जल ले सकते हैं, दुग्ध या क्षार द्रव्य या अम्ल द्रव्य ले सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया यहाँ पे। अब आता है अगला डमरू यंत्र। डमरू डमरू यंत्र क्या है कि इसमें मैं एक बार डायग्राम दिखा देता हूँ मैं आपको।
ये डमरू यंत्र हो गया। डमरू, अब आपने ऊर्ध्वपातन यंत्र जब पढ़े तो उसमें क्या थी, एक मटकी की साइज बड़ी थी, दूसरी मटकी की साइज छोटी थी। तो डमरू यंत्र में क्या होगा, दोनों मटकियों की सेम साइज होगी, ठीक है। ये डमरू यंत्र भी आप एक तरह का ऊर्ध्वपातन यंत्र ही मान सकते हो, इसमें कोई वो डिफरेंट सिस्टम यूज़ नहीं होता, एकदम सेम टू सेम काम होता है सब कुछ। और मुझे नहीं पता कि आचार्यों ने ऐसा क्यों किया कि जो है सेम ही टाइप के मतलब ये रखे यंत्र। जब ऊर्ध्वपातन था वो भी सेम सा ही था, और डमरू यंत्र दोनों के काम सेम से ही है, बिल्कुल सेम है, बस मटकी का साइज का हो गया, यहाँ दोनों सिमिलर साइज की मटकी काम में लिए, ठीक है। नीचे से अग्नि दी और वही यहाँ नीचे वाली मटकी के अंदर औषध द्रव्य भरा है, ऊपर वाली में जाता है, और ऊपर वाली के ऊपर अपन ने उसमें तो आल वाल था, यहाँ पे क्या है गीला कपड़ा रख देंगे, उससे क्या होगा कि ये डमरू ऊपर वाली मटकी के जो तल है, भाग है, पृष्ठ तल है, उस पर जाके औषधि इकट्ठी हो जाएगी ठंडी होके। बस यही डमरू यंत्र है, एकदम ऊर्ध्वपातन यंत्र की तरह ही इसका काम है, ठीक है। तो डमरू डमरू यंत्र की थ्योरी क्या लिख रखी है यहाँ पे, एक मिट्टी की हांडी को दूसरी के ऊपर उल्टा रखें, फिर दोनों के मुख जब एक दूसरे से मिल जाएं तो उसको मजबूत कपड़ मिट्टी से संधि बंधन करें। कपड़ मिट्टी वही है, मुल्तानी मिट्टी और है ना कपड़े का, सूती कपड़े का जो अपन लेप बनाते हैं वो, तो कपड़ मिट्टी, इससे संधि बंधन करें। डमरू जैसी आकृति होने के कारण इसको डमरू यंत्र कहते हैं। इसका उपयोग रस भस्मों के निर्माण में, पारद व संख्या के ऊर्ध्वपातन करने में, वही है ऊर्ध्वपातन यंत्र का जो काम है वही इसका है। हिंगुल से पारद निष्कासन में, ये सब इसके कर्म हो गए, ठीक है। तो ये डमरू यंत्र हो गया। डमरू यंत्र और उर्दू, हाँ बोलो।
बस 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 इससे रस भस्म कैसे बनाएंगे?
हाँ
भस्म में तो शराब संपुट से बनाते हैं ना, चक्रिका डाल के, तो ये इसमें भस्म कैसे बना सकते हैं?
एक्चुअली इसमें वही अपन क्या है कि शुद्ध पारद का शोधन करने के लिए इसका उपयोग करते हैं, तो इसलिए कई बार बोल देते हैं कि भस्म निर्माणार्थ इसका प्रयोग किया जाता है। एक प्रोसीजर ही तो है ये भी भस्म निर्माण के लिए। पारद का पहले भस्म अपन किसी भी औषध की जब भस्म बनाते हैं, चाहे वो महारस हो, उपरस, साधारण रस हो, तो पहले उसका शोधन जरूरी होता है। जब आप भस्मीकरण प्रक्रिया पूरी पढ़ते हैं ना, तो उसका पहला स्टेप ही शोधन होता है, इसलिए शायद यहाँ पे रस भस्म निर्माण में बोला गया है यहाँ पे, ठीक है।
ओके बस।
हाँ, और क्या होता है, कई रस औषधियाँ ऐसी होती हैं जिनमें अपन काष्ठ औषधियों का भी प्रयोग करते हैं, उनकी भी भस्म ऐड करते हैं, तो इसलिए इस हिसाब से भी इन्होंने बोला होगा रस भस्म निर्माण में, तो इस इसलिए भी हो सकता है। बाकी एक बार और मैं कंफर्म करके आपको डिटेल में ये चीज़ बता दूंगा, ठीक है। अगला है विद्याधर यंत्र। विद्याधर यंत्र में क्या होता है, इसमें भी दो हांडी यूज होती है, लेकिन दोनों एक दूसरे के ओपो, मतलब डमरू यंत्र में तो क्या था, दोनों के मुख एक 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 साइड थे, यानी नीचे वाली का मटकी का मुख ऊपर की ओर, ऊपर वाली मटकी का मुख नीचे की ओर, ऐसे था। विद्याधर यंत्र में दोनों का मुख एक ही साइड होगा, ऊपर की साइड, ठीक है, जैसे कि डायग्राम में यहाँ बता रखा है।
ये रहा विद्याधर यंत्र। विद्याधर यंत्र में सबसे पहले नीचे यहाँ पे बना रखे भट्टी टाइप जिसमें अपन लकड़ी लगा सकें, ठीक है। फिर एक नीचे वाली मटकी हो गई, दूसरी वाली ऊपर वाली हांडी हो गई, दोनों का यहाँ से संधि बंधन कर दिया, ठीक है। ऊपर वाली मटकी में जल भरा हुआ है और नीचे वाली मटकी में औषध द्रव्य भरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, विद्याधर यंत्र का सबसे स्पेसिफिक यूज क्या होता है, इसमें चारों साइड से अग्नि देते हैं, यानी अग्नि की मात्रा इसमें ज़्यादा होती है अन्य यंत्रों की तुलना में, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है विद्याधर यंत्र, ठीक है। अब इसकी थ्योरी एक बार डायग्राम आपने सबने अच्छे से देख लिया, अब इसकी थ्योरी पढ़ते हैं अपन। तो विद्याधर यंत्र क्या है, एक हांडी के ऊपर दूसरी हांडी ऐसे रखे कि नीचे की हांडी के मुख के ऊपर ऊपर की हांडी का तल अच्छी प्रकार से फिट हो जाए या बैठ जाए। फिर दोनों का कपड़ मिट्टी से संधि बंधन करें, नीचे के पात्र में द्रव्य तथा ऊपर के पात्र में जल भरें। फिर चार मुख वाला चूल्हा बनाकर चारों मुखों से अग्नि दें, यानी तीव्र अग्नि के लिए इसका प्रयोजन किया गया है। इसका उपयोग कहाँ किया जाता है, हिंगुल से पारद निष्कासन में और गंधक के जारण में, ठीक है। इस प्रकार से इसका प्रयोग है। फिर आता है अगला पाताल पाताल यंत्र। पाताल यंत्र का एक बार डायग्राम देख लेते हैं अपन। ये अपना पाताल यंत्र हो गया, ठीक है। पाताल यंत्र और कच्छप यंत्र ऑलमोस्ट एक जैसे से ही होते हैं, उनमें बस ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है। जैसे कि कच्छप यंत्र में अपना क्या था, एक सेकंड, अपन पहले इसकी पाताल यंत्र की बात कर लेते हैं। तो पाताल यंत्र में क्या है, नीचे की साइड एक कटोरी टाइप रख रखी है जिसमें ऊपर है ना छानने के लिए पात्र को, जो भी अपना औषध द्रव्य नीचे गिरेगी ना उसको छानने के लिए यहाँ पे एक सीवनी या फिर अपन सीव ट्यूब बोल सकते हैं, जो छलनी टाइप रख रखी है। ऊपर एक घड़ा रख रखा है जिसपे औषधियों का लेप किया हुआ है अंदर की साइड, है ना, और फिर यहाँ से अपन अग्नि देते हैं। तो ये पाताल यंत्र है, ठीक है। और जो अपन अधः पाताल यंत्र था उसमें दोनों नीचे ऊपर दोनों तरफ है ना मटकी थी, ठीक है। नीचे अपन ने वहाँ कटोरी नहीं थी, मटकी थी वो, तो ये अंतर है दोनों में। फिर अपन बात करते हैं पाताल यंत्र की। तो पाताल यंत्र में क्या है कि मिट्टी का एक घड़ा लेकर उसमें छिद्र युक्त शराब से ढककर संधि बंधन किया जाता है। यानी यहाँ पे क्या है, सबसे पहले एक मिट्टी का घड़ा लिया, उसके ऊपर एक ये शराब रख ली है ना ऐसे, और शराब में अनेक छिद्र कर दिए, छोटे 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 छेद कर दिए। या तो छलनी रख देते हैं आजकल तो, पहले क्या रखते थे, शराब रखते थे, उसमें अलग छोटे छोटे छेद कर देते थे। फिर इसको शराब को और इसको अच्छे प्रकार से संधि बंधन कर दिया, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। फिर उसके बाद क्या करते थे कि ज़मीन के अंदर एक हाथ गहरा गड्ढा खोदकर भल्लातक आदि द्रव्य से युक्त घड़े को उलटकर गड्ढे में रख दें, ठीक है। इस घड़े के तल भाग के ऊपर रखें, मतलब इस घड़े का तल भाग ऊपर की ओर रखें और नीचे गड्ढे में एक कटोरी सहित घड़े को जो है रख देवें। मतलब यहाँ पे क्या किया है इसमें शुरुआत से मैं बताता हूँ पाताल यंत्र क्या है। एक घड़ा लिया अपन ने सबसे पहले, ठीक है, उसके अंदर भल्लातक या कोई भी औषध द्रव्य है उसका क्या किया अपन ने अच्छे से लेप कर दिया, ये लेप कर दिया। फिर क्या किया, एक शराब ली, बड़ा मतलब बड़ी सराई लिया, बड़ा दिया लिया, उसको अपन ने ऐसे रख दिया। अब इसमें अनेक छेद कर दिए, ठीक है। फिर इसका जो है एक उल्टी कटोरी उल्टी करके इसके ऊपर यूँ रख दी और इस पूरे का अपन ने क्या कर दिया, संधि बंधन कर दिया। ये एक यंत्र तैयार हो गया। अब इस यंत्र को एक ज़मीन में गड्ढा करके और इसको यूँ की यूँ उल्टा रख दिया, इसको एकदम उलट के रख दिया, जैसे वो जस्ट ऑपोजिट घुमा के और रख दिया उस ज़मीन के गड्ढे में। तो बस यही अपना क्या कहलाता है, पाताल यंत्र कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे भल्लातक आदि के जो तेल निकालते हैं ना अपन, भल्लातक तेल, गंधक तेल, इसमें इसका प्रयोग किया जाता है। क्या करते हैं, भल्लातक की जो है पेस्ट बना लेते हैं, है ना, और उसको क्या करते हैं अपन, लेप कर देते हैं घड़े के ऊपर। फिर जब अपन ऊपर से जब अग्नि देते हैं तो वो जो पेस्ट है उस वो लिक्विफाई होता है, उसमें से जो तेल वाला तेल अंश है वो निकल कर धीरे धीरे उस शराब पे इकट्ठा होता है। अब शराब में अपन ने छिद्र कर रखे थे तो छनते उस छिद्रों से छन छन के वो उस कटोरी में जो है भल्लातक तेल इकट्ठा होता जाता है। तो ये पाताल यंत्र हो गया, ठीक है। समझ में आया पाताल यंत्र का उपयोग गंधक तेल और भल्लातक तेल बनाने में कैसे किया गया है। जो मटकी है उस पर, हाँ बोलो।
बस। बस भल्लातक तेल तो विष होता है ना। भल्लातक के शोधन में वो ऐसे बताते हैं कि वो ईंट के उसके चूरे के अंदर डब- डुबा देते हैं उसको, ताकि उसका जो वो ऑयल होता है वो सारा अब्जॉर्ब कर ले, तो उसका शोधन हो जाता है। तो सिर्फ विष को ही क्यों एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, मतलब क्यों निकाल रहे हैं भल्लातक का तेल?
एक बार आपने पढ़ा होगा कि जो विष होता है ना, उसको अगर अपन युक्तिपूर्वक प्रयोग करें तो वो अमृत के समान काम करने वाला होता है।
उसका यूज होता है क्या कुछ?
ऐसे तो आप कह सकते हो कि सांप है, सांप का जहर भी आप बोल दोगे कि ये तो विष है तो लेना ही नहीं चाहिए, लेकिन सांप एंटीवेनम जो होता है वो सांप के कांटे का ट्रीटमेंट करने में अपन यूज लेते ही है ना। तो भल्लातक तेल ऐसा नहीं है, जिसने यहाँ पे तेल निकालने का तरीका बताया है। अब इस तेल का भी शोधन होना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो पाताल यंत्र का उपयोग है वो भल्लातक तेल के शोधन में नहीं कर रहे अपन, इसको इसको अपने बॉडी के लिए यूटिलाइज करने लायक नहीं बना रहे। अपन तेल कैसे निकाल रहे हैं उसका तरीका बताया कि पहले तो भल्लातक तेल को यूज करने के लिए उसको निकालना तो पड़ेगा ना, तो पाताल यंत्र के प्रयोग से उस तेल को निकाल रहे हैं, अलग कर रहे हैं, ठीक है। ड्रग से जो है ऑयल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं पहले।
ठीक है बस।
अब इस ऑयल को अभी फर्दर शोधन वगैरह करेंगे, फिर जाके उसको मेडिसिन्स में यूज करेंगे। समझ गई?
हाँ बस।
ठीक है, तो ये पाताल यंत्र हो गया। पाताल यंत्र समझ में आया। फिर है पालिका यंत्र। पालिका यंत्र कुछ नहीं है, इसमें क्या होता है, लोहे का एक गोल प्याला लेकर उसमें एक खड़ा दंड लगा लेते हैं, फिर उसके ऊपरी भाग में अंक हुक की तरह मुड़ा हुआ होता है। तो इसका भी जारणा या परपटी कल्पना में इसका प्रयोग किया जाता है। इसका एक बार डायग्राम दिखा देता हूँ मैं आपको, ये रहा, ठीक है। तो इसमें एक प्याला होता है लोहे का और उसके ऊपर एक ये हैंडल लगा होता है, ठीक है, जिसमें एक हुक होता है और यहाँ पे अंदर एक घर्षक या अपन बोल सकते हैं जो अपनी मूसली टाइप होती है, ये जो है, उससे क्या करते हैं अपन, नीचे अग्नि देते हैं और ऊपर से वो पारद या गंधक जो भी है उसको मिक्स करते रहते हैं इसके घर्षक के द्वारा, ठीक है। एक तरह से जैसे तप्त खल्व का जो काम था ना, कुछ कुछ वैसा ही इसका भी काम होता है। तप्त खल्व में भी क्या था, खल्व यंत्र था जिसमें नीचे से अपन ताप दे रहे थे, ऊपर से गंधक आदि का अपन मर्दन कर रहे थे। सेम सा कुछ यही है, बस वहाँ पे थोड़ा अपने क्या बोलते हैं मूसली, वैस मूसली की साइज शेप वो अलग अलग थी, यहाँ पर इसने अपने हुक वगैरह दे रखा है, बस यही अंतर है, बाकी तो सिमिलर से वर्क है इनके, ठीक है। तो ये अपना हो गया पालिका है।
सर
हाँ बोलो।
हाँ अ, सर ये चैप्टर के अ, शुरू में हमने पढ़ा था कि ये जो मार्करी होता है ये सबको खा जाती है मतलब अपने में सम्मिलित कर लेता है। तो मेटल में ये जो ये जो यंत्र है जो लोहे से बना है लोहे को वो खा रिएक्शन नहीं करती है वो खा खा नहीं जाती है मरकरी।
हाँ। न- ऐसे अरे अपन जब इन प्रोसीजर्स को करते हैं ना तो अकेला गंधक आ, म- अकेली मरकरी नहीं डालते, उसके साथ गंधक का भी प्रयोग करते हैं। अब गंधक क्या होता है, एक तरह से मान लो गंधक उसके लिए अ, मतलब सबसे मेन काम गंधक का यही होता है पारद को कंट्रोल करना।
अच्छा।
पारद को कंट्रोल करने में सबसे मेन रोल निभाता है गंधक, इसलिए यहाँ पे वो जो पात्र है उनसे रिएक्शन नहीं करेगा, ठीक है। और वैसे भी जनरली पारद क्या करता है, जो वो अपने महारस उपरस आदि जो द्रव्य हैं उनके साथ रिएक्ट करता है, उनको अपने अंदर आत्मसात करता है,
ओके सर। हाँ। ओके।
ठीक है।
ओके बाकी मेटल्स के साथ वो बाकी मेटल्स के साथ वो रिएक्ट नहीं करता है पारद।
बाकी मेटल्स के साथ वो डायरेक्ट रिएक्शन नहीं करता, उनके लिए फिर पारा उनके जैसे भस्म वगैरह बनाते हैं, फिर वो भस्म के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, शुद्ध शुद्ध भस्म के साथ। बाकी एक बार और मैं कंफर्म करके इसको बता दूंगा, है ना, ठीक है। फिर अपन अगला आते हैं बालू का यंत्र पे। बालू का यंत्र पे जो डायग्राम है पहले उसको देख लेते हैं।
यह अपना बालू का यंत्र है, इसमें नीचे से अग्नि दे रहे हैं, ऊपर जो है पात्र रखा है। पात्र कैसा भी हो सकता है, यहाँ पे एक बाल्टी के आकार का पात्र दिखा रखा है। बाकी जो इन जनरल कैसा होता है पात्र ऐसा, मतलब है ना, इस टाइप का भी पात्र हो सकता है जिसमें अंदर बालू भरी होती है बस, ठीक है। नीचे से अपन अग्नि देते हैं, हीट देते हैं, तो इस टाइप का भी पात्र हो सकता है। तो बालू का यंत्र क्या है, अपन जैसे कि अपन पारद की अनेक कल्पनाएं जब पढ़ेंगे तो उसमें कूपी पक्व कल्पना भी होती है। तो कूपी पक्व कल्पना तैयार करने के लिए भी अपन बालू का यंत्र का ही प्रयोग करते हैं। तो जैसे अपन योग बनाएंगे ना जब पारद के, तो उसमें बालू का यंत्र एक इम्पोर्टेंट रोल निभाता है। तो इस तरह का कुछ बालू का यंत्र दिखता है जिसमें एक पात्र होता है जिसके अंदर बालू भरी होती है, ठीक है। उस पात्र के बीचों बीच अपन एक कांच कूपी रखते हैं जिसके अंदर औषध द्रव्य भरा होता है, है ना। नीचे से अपन अग्नि देते हैं जिससे क्या होता है, बालू का एक गर्म होती है, एक निश्चित टेम्परेचर तक गर्म होती है और औषधि जो है अपनी उसका पाक होता है, वो तैयार होती है। तो ये बालू का यंत्र हो गया। अब बालू का यंत्र की थ्योरी एक बार अपन देख लेते हैं। तो सकरे मुख वाली कांच की आतिशी शीशी या कांच की एक बोतल मान लो, अपन जनरली जब अपन प्रैक्टिकल लाइफ में बालू का यंत्र काम में लेते हैं ना और कूपी पक्को कल्पना तैयार करते हैं, तो जैसे बियर बोतल्स होती है ना, उनका यूज अपन करते हैं। तो कांच की आतिशी शीशी पर एक अंगुल मोटे सात बार कपड़ मिट्टी किए हुए, मतलब संधि बंधन जो करते हैं ना, कपड़ मिट्टी करते हैं वो, तो वो किया है यहाँ पे। मतलब कपड़ मिट्टी क्या होती है कि मुल्तानी मिट्टी का वही लेप बना है, उसमें सू, मतलब सूती कपड़ा डाला, अच्छे से डिप किया, फिर उसको ही अपन क्या करते हैं, लपेट देते हैं उस शीशी पे। तो सात बार लपटे तो सात बार कपड़ मिट्टी हो गया, ठीक है। तो एक अंगुल मोटी सात बार कपड़ मिट्टी करके सुखा लेते हैं। शीशी को एक तिहाई भाग में कज्जली भरी होती है, यानी जो भी अपन पारद का योग बना रहे हैं वो भरा होता है, कज्जली भरी होती है। फिर एक बड़ी नांद को लेकर उसके तल भाग में दो अंगुल ऊपर तक बालू का भरे। नांद मैंने वही बताया था परात जैसी, तो जो अपन ने डायग्राम में बाल्टी जैसा देखा था वही यहाँ पे क्या है, इसने नाद वर्ड दे रखा है, वही अपन ने परात ले सकते हैं या फिर कोई बाल्टी टाइप ले सकते हैं। उसको कितना भरना है अपन को, दो अंगुल ऊपर तक। फिर उसके मध्य में शीशी रखकर बोतल के कंठ भाग तक बालूका को भर लें, मतलब फिर वापस पूर्व जितनी हाइट बोतल की है कंठ तक, वहाँ तक उसको बालू को भर लेते हैं। बोतल का मुख कॉर्क से ढके ताकि बालू का प्रविष्ट न हो सके। अब बालू का यंत्र को चूल्हे पर चढ़ाकर क्रमशः मृदु, मध्य और तीव्र अग्नि पर पाक करें। जब अपन कूपी पक्को कल्पना पढ़ेंगे ना पारद की, तब प्रैक्टिकली कैसे अप्लाई करते हैं इस चीज़ को वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी तो आप इतना याद कर लो कि पहले अपन धीमी आंच पर पकाते हैं, फिर उसके बाद आंच को धीरे धीरे मध्यम पर लेकर जाते हैं और अंत में जो है उसको तीक्ष्ण अग्नि पे पाक करते हैं औषधि को।
बालुका के ऊपर तृण रखने पर वह जलने लग जाए तब तक पाक करें। मतलब जो बालू मिट्टी है वो इतनी हीट हो जानी चाहिए कि उस पर अपन कोई तृण या घास का टुकड़ा रखे ना, सूखी घास का, तो उसमें आग लग जाए, वो जलने लग जाए। तो इतना उसको टेम्परेचर देना है। बालू के स्थान पर लवण भरने पर उसको लवण यंत्र कहते हैं और भस्म भरने पर उसको भस्म यंत्र कहते हैं। तो इसका उपयोग कहाँ है? गंधक के जारण में और कूपी पक्व रस निर्माण में, यानी कूपी पक्व कल्पना में जो मैं आपको बता रहा हूँ पारद की, जैसे रस सिंदूर निर्माण के लिए अपन करते हैं तो वो कूपी पक्व कल्पना में बालू का यंत्र का प्रयोग करते हैं। फिर आता है अगला भूधर यंत्र। भूधर यंत्र क्या है? ये रहा अपना भूधर यंत्र। भूधर यंत्र में आपने एक शराव संपुट वर्ड पढ़ा होगा। तो शराव संपुट क्या होती है? दो बड़े दिए होते हैं या दो बड़ी शराब होती है, उनको आपस में अपोजिट, एक दूसरे के अपोजिट क्या करते हैं, रख देते हैं। जैसे कि ये पहली शराव और ये दूसरी शराव, दोनों को आपस में ऐसे रख के संधि बंधन कर दिया, तो ये क्या कहलाता है? एक शराव संपुट होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये पहला ये शराव संपुट है जिसके अंदर अपन ने क्या रख रखा है, पारद युक्त जो भी द्रव्य है वो रख रखा है। यहाँ पे गड्ढा करके ज़मीन में, और इसमें अपन ने क्या रख रखी है, बालू भर रखी है, ये बालू का बालू का भर रखी है, और ऊपर से अपन जलते हुए उपले, यानी अग्नि इसमें अपन ऊपर से दे रहे हैं। बालू का यंत्र में तो अग्नि कहाँ से दी थी, नीचे से दी थी, और यहाँ भूधर यंत्र में कहाँ से दे रहे हैं, ऊपर से दे रहे हैं। बालू का यंत्र में अपन ने आतिशी शीशी प्रयोग की थी, यहाँ पर अपन शराव संपुट प्रयोग कर रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे ये डिफरेंसेस हैं इनमें। तो एक बार अपन इसकी थ्योरी देख लेते हैं। भूधर यंत्र, तो भूधर यंत्र क्या है, एक पारद युक्त मूषा को, अब यहाँ पे मूषा ले लो काम में, या फिर अपने क्या बोलते हैं आ, ये अपना शराब संपुट, उसको ले लो, दोनों में से कुछ भी ले सकते हो। तो पारद युक्त मूषा को जमीन में गाड़ कर उसमें उसके ऊपर से बालू से पूर्ण रूप से भर दें या पूर्ण रूप से उसको ढक दें। फिर उसके ऊपर बालू के भी ऊपर क्या करते हैं अपन, अरण्योपल या वन्योपल रख के और अग्नि देते हैं। अब अग्नि ऊपर से दे रहे हैं तो नीचे क्या होगा, बालू गर्म होगी, और बालू गर्म होने से जो मूषा के अंदर या शराब संपुट के अंदर जो भी औषधि रखी होगी उसका पाक होगा। इस प्रकार से जो है भूधर यंत्र काम करता है। इसका उपयोग क्या करते हैं, गंधक के अंतर्धूम जारण करने के लिए। अंतर्धूम और बहिर्धूम दो तरह की प्रक्रिया होती है। अंतर्धूम में होता है जहाँ पर अपन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से वो मूषा या फिर वो जो भी अपन शराब संपुट है उसका कोई कांटेक्ट नहीं रखते, और जो बहिर्धूम प्रक्रिया होती है उसमें एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से भी इनका वो जो है वास्ता रहता है। जैसे कि बालू का यंत्र है, बालू का यंत्र में वो आतिशी शीशी डायरेक्ट एनवायरनमेंट के भी कांटेक्ट में और बालू के भी कांटेक्ट में है, जबकि यहाँ पर भूधर यंत्र में एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कोई कांटेक्ट नहीं है। जो भी अपने मूषा है या फिर अपने औषधि है उसका, ठीक है। तो इसलिए उसको अंतर्धूम कहा है। तो गंधक के अंतर्धूम जारण में भूधर यंत्र का प्रयोग किया जाता है। अब अगला क्या है, स्थाली यंत्र। तो स्थाली यंत्र में क्या है, किसी घड़े में औषधियों को औषधियों से मर्दित ताम्र आदि धातुओं के गोले को रखकर घड़े के मुख को शराब से ढककर भली प्रकार से घड़ा एवं शराब का संधिबंधन कर दे। फिर इस घड़े को चूल्हे पर चढ़ाकर नीचे से पर्याप्त अग्नि दे। तो इसको स्थाली यंत्र कहते हैं। स्थाली यंत्र दिखता कैसा है, ये अपना हो गया स्थाली यंत्र। सॉरी एक बार, एक सेकंड, ये कौन से पेज पे आ गया, हाँ ये हो गया अपना स्थाली यंत्र। तो इसमें क्या है, सबसे पहले एक घड़ा लिया, ठीक है, ये घड़ा ले लिया, इसके अंदर ताम्रादि का जो भी गोला है वो रख दिया और अंदर से इसमें क्या है, अम्ल रस भर दिया, ठीक है। इस घड़े के ऊपर एक शराब रख ली, उस शराब पे मतलब कपड़े की मिट्टी से जो है बंधन कर दिया अच्छे से और नीचे से जो है अग्नि दी। तो जो भी ताम्रादि धातु है उनको शोधन करने के लिए जो है स्थाली यंत्र का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। धातुओं के शोधन व उनको मृदु या सॉफ्ट बनाने में जो है इसका उपयोग किया जाता है। अगला क्या है, स्वेदन यंत्र। स्वेदन यंत्र का एक जल से भरे घड़े के मुख पर मजबूत वस्त्र को बांधकर वस्त्र के ऊपर स्वेद्य द्रव्य को रखकर एक शराब से अच्छी तरह ढक ले, फिर घड़े को चूल्हे पर चढ़ा दे। इस प्रकार से जो है द्रव्य का स्वेदन हो जाता है। इसमें क्या है, यहाँ पे डायग्राम से आप देखेंगे स्वेदनी यंत्र, इसमें क्या किया, नीचे वही घड़ा है और अंदर उसके जल भरा हुआ है, फिर उसके ऊपर एक कपड़ा लपेट दिया अच्छे से, फाइन कपड़ा, और कपड़े के ऊपर अपन ने जो भी द्रव्य है, चाहे गुग्गुलू हो चाहे कोई भी द्रव्य हो, वो रख दिया और इसको शराब से ढक दिया। फिर नीचे से अग्नि दी। अग्नि देने पर क्या होता है कि जो द्रव्य होगा ना, स्वेद्य द्रव्य जो भी गुग्गुलू वगैरह है, वो पिघल कर जो होगा इस जल के अंदर आके गिर जाएगा और यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया स्वेदन यंत्र। इससे क्या है, अपन द्रव्यों का स्वेदन करते हैं। समझ में आ गया? तो इस प्रकार से जो है अपने यहाँ पे यंत्र वाला टॉपिक आज पूरा होता है। एक बार आप है ना वा, वापस इसको पढ़ना, कोई यंत्र समझ में नहीं आया ना तो मैं आपको कल प्रैक्टिकली एक बार और मतलब बता दूंगा, मैं समझा दूंगा, है ना। क्लास कल शुरू करेंगे तो सबसे पहले आज अपना यंत्र टॉपिक ही हो पाया, थोड़ा ज़्यादा लंबा चल गया, लेकिन आपको जैसे थोड़ा थोड़ा आप पढ़ेंगे ना, डायग्राम देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो आपको सब समझ में आएगा इजीली, कैसे काम किया कैसे नहीं किया, ठीक है। फिर भी कोई डाउट हो तो आप आराम से ग्रुप पे पूछो या फिर मतलब कल अपन क्लास शुरू करें तो क्लास के स्टार्ट में पूछ लेना, ठीक है। समझ में तो आया ना आज आपको ये सारे यंत्र वगैरह?
युक्ति, शर्मिष्ठा,
हाँ बस आगे।
समझ समझ में तो आया ना कैसे काम करते हैं यंत्र?
हाँ बस।
बाकी एक बार और पढ़ लेना, जो भी यंत्र समझ में नहीं आया उसको मैं हंड्रेड परसेंट बात है आपको समझाऊंगा, ठीक है। आपका आप एक बार समझ में नहीं आया, दो बार समझ में नहीं आया, पूछो। अभी भी कोई यंत्र कोई समझना हो वापस तो मेरे को बता दो, मैं वो समझा दूंगा।
बस।
हाँ।
बस अभी हमने स्वेदन यंत्र पढ़ा और उससे पहले दोला यंत्र पढ़ा था, तो दोनों का पर्पस एक ही था, स्वेदन।
हम्म। हाँ।
एक में वो डायरेक्ट उस लिक्विड के कांटेक्ट में आ रहा था और दूसरे में वो उसकी वेपर से उसमें से जो स्वेदन हो रही थी।
हाँ।
तो ऐसा किसमें कहेंगे कौन सा मोर एफिशिएंट होगा या इन द्रव्यों में इसका यूज करेंगे, इसमें इसका नहीं करेंगे, ऐसा कुछ होता है क्या इनमें?
हाँ। नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें क्या है एक्चुअली, इसमें बात कि कुछ द्रव्य ऐसे होते हैं जिनको अपन को पिघला के और शुद्ध करना होता है। जैसे कि गुगुलू, गुग्गुलू का जब अपन शोधन करते हैं ना, वो भी दो तरह से होता है, दोनों दोला यंत्र में भी होता है गुग्गुलू का, और स्वेदनी यंत्र में भी कर सकते हैं। उसमें क्या होता है, कोई कई द्रव्य ऐसा होता है जो आराम से पिघल जाते हैं ईजीली और वो मिक्स हो जाते हैं फिर जल में, तो उनको स्वेदनी यंत्र में कर लेते हैं, उनके लिए ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ती। कुछ ऐसे होते हैं जिनको ज़्यादा टेम्परेचर की और ज़्यादा टाइम तक स्वेदन करने की ज़रूरत होती है, जो ज़्यादा कठिन होते हैं। मतलब ऐसा मान सकते हो, जो द्रव्य कम कठिन होते हैं ना, उनको अपन स्वेदनी यंत्र में भी उनका स्वेदन कर सकते हैं और दोला यंत्र में भी कर सकते हैं। लेकिन जो द्रव्य ज़्यादा कठिन होते हैं ना, जिनकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा सॉलिड होती है, उनको अपन दोला यंत्र में स्वेदन करते हैं, क्योंकि दोला यंत्र में चार प्रहर तक स्वेदन करते हैं, ज़्यादा टाइम तक स्वेदन करते हैं, ठीक है। ये डिफरेंस है दोनों में, समझ में आया?
ठीक है बस। ओके थैंक यू बस।
हम्म।
हाँ बस।
और कोई डाउट? हाँ शर्मिष्ठा, तुम्हारे क्या डाउट थे जो तुमने ग्रुप पे पूछे थे?
अ, सर
हाँ
हाँ सर वो अ, मैंने डाला था। सर एक एक क्वेश्चन है जो मेरे किताब में मेंशन है ये अ, शायद ये कभी क्वेश्चन में एग्जाम में नहीं आएगा फिर भी आउट ऑफ क्यूरियोसिटी मैं पूछ रही हूँ।
जी।
यहाँ पर जो रस मंडप क्रिएट किया जाता था जो वहां पर अ, लोके वहां पर जो अ, जो लिंग होता था रस का जो लिंग होता था सोना और मार्करी का उसके फिर उसके चारों तरफ उपरस फिर महारस इसका पूरा सर्कल करके रखा जाता था।
हाँ। हम्म।
अ, मतलब आठ अ, ऐसे करके कसर सर इसके साथ पर्टिकुलर डायरेक्शन में उसको रखा जाता था जैसे वज्रा फिर वैक्रांता फिर अभ्रक वज्रा अभ्रक ऐसे करके उसको सजाया जाता था।
हाँ।
सर ये फिर इस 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 साइड से जाके ये पूरा घूमता था राउंड रसलिंग के पास घूमता था। सर इसका कोई ऐसा सिग्निफिकेंस है कि वो हमारे जो रस वैद्य जो होते थे इंडिकेट कर रहे हैं कि ये वाला मेडिसिन पकड़ लीजिए वज्र है या वज्र अभ्रक है अगर ईस्ट से वेस्ट की तरफ जा रहा है तो वेस्ट के तरफ एनवायरनमेंट बहुत ड्राई हो जाता है तो ड्राई वाला कंडीशन जहां पर वात वाला विकृति वात या पित्त का विकृति है वहां पर हम अभ्रक को यूज कर सकते हैं ऐसा कोई ऐसा कोई सिग्निफिकेंस था उसीलिए ऐसा करके मंडप को सजाया जाता था उपरस और महारस दे के, ऐसा कोई था क्या सर?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली ये क्या है, इसलिए करते थे क्योंकि ये जो भी अपने रस महारस उपरस साधारण रस वगैरह हैं, इनको ये भगवान से उत्पत्ति मानते थे। जैसे कि अपन रस पारद की पढ़ते हैं, शिव के वीर्य से उत्पत्ति है, ठीक है। अभ्रक की पढ़ते हैं, अभ्रक की जो है वो पार्वती माता के शुक्र शुक्र धातु से उत्पत्ति मानते हैं। गंधक की पार्वती माता के रस से उत्पत्ति मानते हैं। तो ये क्या है, इसका एक तरह से अपन मान सकते हैं कि है ना, भगवान की पूजा टाइप नहीं होती, तो वो इनके लिए पूज्य थे, ठीक है। पहले इनका प्रयोग अपन जो करते थे पहले के रसवैद्य, वो करते थे धातुवाद और देहवाद के लिए, यानी मोक्ष प्राप्ति के लिए यूज करते थे, इसलिए ही रस मंडप का निर्माण कराया जाता था। चिकित्सार्थ प्रयोग तो अब अपन करते हैं, ठीक है। पहले तो ये उससे भी एक्सट्रीम लेवल के यूज करते थे, जैसे कि महंगी महंगी धातुएं बनाना और अपने अलग अलग मतलब सिद्धियां प्राप्त करने के लिए जो है पारद और उसकी औषधियों का जो है यूज करते थे, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पे बोला है। बाकी तुम्हारा पॉइंट भी कंसिडर कंसिडरेबल है कि अभ्रक का जो अपन प्रयोग देखते हैं ज़्यादातर वात पित्त टाइप के डिसऑर्डर्स में करते हैं अपन उपयोग, तो वो भी अपन मान सकते हैं, पर इसका एग्जैक्ट कहीं पे भी एक्सप्लेनेशन नहीं दे रखा है।
Okay sir,
हम्म और वो तुम्हारे डाउट क्या थे वो मेरे को बताना एक बार वापस, एक बार मैं ग्रुप खोल के देखता हूँ।
thank you sir. हाँ सर, मैं भी खोल के देख रही हूँ सर मैसेज, एक मिनट सर।
हाँ, एक धान्य राशि पूछा था। धान्य राशि यही होता है ना, जैसे एक एक है ना प- प्याला भर के या फिर
धान्य राशि क्या है सर? और सरब सुपर,
हम्म
हाँ सर, धान्य राशि,
धान्य राशि से अपन ये लेते हैं, जैसे कि धान्य क्या होता है, गेहूं आदि ड्र- जो होते हैं ड्रग्स, गेहूं जो वगैरह, तो उनके अंदर अ, रखना, उनके अंदर मतलब जैसे कि एक तुम्हारे पास है, एक बड़ा सा बर्तन है, भगोनी वगैरह है, उसको पूरी तरह तुमने फिल कर रखा है जौ से, गेहूं से, इनसे, और फिर उसके अंदर बिल्कुल डीप ले जाके किसी चीज़ को रखना, तो वो धान्य राशि कहलाता है, ठीक है।
खूब धान्य।
जैसे कि आपने यहाँ पे क्या है, जो सराव संपुट है, उस संपुट को एकदम अंदर जौ की राशि के अंदर रखा, मतलब जौ का जो आपका इतना सारा आपके पास रखा था बल्क में जौ, उसके बिल्कुल अंदर रख दिया तुमने।
ओके।
जैसे कि तुम्हारे पास कोई कंटेनर है जिसके अंदर बहुत सारा गेहूं या जौ भरा हुआ है, तो उसके भी एकदम अंदर डीप जाके उस चीज़ को रखना, तो वो धान्य राशि एक तरह से। जैसे कि नहीं होता था कि पहले के कुछ स- अपने बोलते थे कि हाँ भाई ये कच्चे आ गए फल, तो उनको क्या है कि उसमें रख दो, किसी में जो गेहूं में रख दो या फिर चावल में रख दो तो उससे पक जाएंगे।
चावल के अंदर। हाँ। हम्म।
पकते कैसे थे? क्योंकि उनको हीट मिलती थी उस लेवल की जितनी उनको पकने के लिए चाहिए थी, तो इसलिए वो पक जाते थे।
हम्म हम्म। हम्म, हम्म,
वो ये है कि पाक करने के लिए एक तरह से अग्नि एक तरह से दी है, हीट की एक फॉर्म दी है धान्य राशि में रख के, ठीक है।
ओके।
और तुम पूछ रहे थे पुटपाक विधि के और संपुट सेम है क्या?
यस सर।
तो जो शराव संपुट है वो अलग है, पुटपाक अलग है। पुटपाक है ना अग्नि की मात्रा है, जब अपन पुट पढ़ेंगे ना तो वो अलग अलग पुटपाक होते हैं, तो उसमें अलग अलग अग्नि की मात्राएं होती हैं, मतलब अपन कितना टेम्परेचर देते हैं, अलग अलग टेम्परेचर को पुटपाक बोला है, ठीक है। वो एक अग्नि की मात्रा को डिनोट करता है पुट। और शराव संपुट क्या है कि जो शराब है उसको दो शराबों को बांध के संधि बंधन करके जो अपन बनाते हैं ना, उसको शराब संपुट बोलते हैं, उस स्ट्रक्चर को, ठीक है, जिसके अंदर औषधि भरी होती है पाक के लिए।
अच्छा।
समझ में आया?
अच्छा। ओके ये सर क्लियर है, थैंक यू सर.
और और क्या डाउट था? एक दो डाउट और पूछा था किसी बच्चे ने, क्या पूछा था? हाँ, लोहितीकरण से रिलेटेड कि ये लोहितीकरण करते क्यों हैं, कैसे करते हैं। तो लोहितीकरण ऐसा सीन है ना, उसमें बहुत सारी औषधियाँ काम में लेते हैं जिनको अपन है ना, जिनके थ्रू अपन जो है लोहितीकरण प्रक्रिया करते हैं। अब सभी द्रव्यों का लोहितीकरण नहीं करते, जैसे अभ्रक का कर दिया और एक आध द्रव्य और है जिनका लोहितीकरण करते हैं, सबका नहीं करते। अब इसमें ऐसा कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है कि भाई रक्तवर्ण की ही होनी चाहिए अभ्रक भस्म, कि कृष्ण वर्ण की काम ही नहीं करेगी, ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं है कि कोई स्पेसिफिक दोष को दूर करे। बस लोहितीकरण करते हैं उत्तम वर्ण प्राप्त करने के लिए भस्म का। जैसे कि अभ्रक भस्म का नेचुरल वर्ण रेड होता है, तो अब जब अपन अमृतीकरण करते हैं तो वो ब्लैक वर्ण की हो जाती है, तो उसको वापस पुनः रक्त वर्ण प्राप्त करने के लिए अपन क्या करते हैं, लोहितीकरण करते हैं। इसके पीछे कोई स्पेसिफिक कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ऐसे ही बस वो कर देते हैं, ठीक है ना, भस्म का वर्ण पुनः प्राप्त करने के लिए। इसका ये नहीं है कि भाई उसमें कोई संस्कार हो जाता है या कोई और एक्स्ट्रा गुण बढ़ जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। केवल और केवल उसका रक्त वर्ण पुनः प्राप्त करने के लिए जो है लोहितीकरण प्रक्रिया की जाती है, ठीक है। धर्मेंद्र ने पूछा था ये क्वेश्चन। चलो ठीक है ना, आज की क्लास, आज की क्लास यहीं एंड करते हैं। आज थोड़ा लंबा चल गया, कोई भी डाउट हो आज एक बार पढ़ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ साथ साथ पढ़ोगे ना तो मुझे पता लगेगा कि हाँ आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही, तो इसको मेरे को और अच्छे से समझाना है और थोड़ा नेचर के करीब जाके या थोड़ा और इजी वे में समझाना है, तो एक बार वापस आप पढ़ना ज़रूर है ना। साथ के साथ पढ़ोगे, कोई डाउट होगा तो यहाँ पे डाउट सॉल्व करवाने के लिए पैसे इसी चीज़ के हैं। पढ़ने को तो आप है ना रूम पे बैठ के खुद भी पढ़ सकते हो, लेकिन कुछ चीज़ समझ नहीं आए तो एक बार, दो बार, तीन बार, दस बार पूछो, जितनी बार पूछ सको पूछो, ठीक है।
कहीं से भी जवाब मिलेगा तुम्हें ज़रूर मिलेगा, लेकिन जवाब है ना, तुम सेटिस्फाइड होगे, ठीक है। तो पढ़ो साथ साथ और पूछो भी। एक चीज़ मैं सोच रहा था कि किसी किसी संडे, सब संडे नहीं, किसी किसी संडे स्पेशल क्लास रख लेते हैं क्वेश्चन आंसर की, जिसमें मैं तुमसे क्वेश्चन पूछ लूँ, तुम्हारे डाउट सॉल्यूशन करवा दूँ। तो अगर तुम रेडी हो सारे के सारे, क्योंकि एक दो बच्चे ऐड होंगे तो मेरे को कोई फिर इंटरेस्ट भी नहीं आएगा, एक दो बच्चों को तो क्या ही डाउट सॉल्व करवाऊँ। अगर तुम सब ऐड हो तब तो मैं तुम्हें पढ़ाऊँ भी, ये चीज़ बताऊँ भी, नहीं तो कोर्स तो कंप्लीट करवाना ही है मेरे को। बताओ इंटरेस्ट है? जैसे दो या तीन संडे में एक बार।
मुझे है,
हाँ,
मुझे है सर।
बाकी लोगों का क्या कहना है? युक्ति? ठीक है, तो फिर संडे, अभी इस वाले संडे को तो नहीं, नेक्स्ट संडे को जो है ना, से लास्ट संडे होगा इसका, उस पर अपन देखते हैं, क्वेश्चन आंसर थोड़े बहुत कर लेंगे, थोड़ा मैं बता भी दूंगा किस तरह से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है उस टॉपिक से, ठीक है। तो अपन केवल डिस्कशन करेंगे, उसके वीडियो वगैरह रिकॉर्डिंग अपन नहीं करेंगे, केवल डिस्कशन के हिसाब से होगा वो, ठीक है। चलो फिर एंड करता हूँ आज की क्लास तो मैं।
Thank you sir.